हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? Welcome to Shiksha Dham. मैं anuj kumar singh आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ये इंफॉर्मेशन जो है वो सेमेस्टर टू वाले बच्चों के लिए है। सेमेस्टर टू वाले बच्चों का भी हाल फिलहाल में सैटरडे को जो एक एग्ज़ाम है अकाउंट्स का है, b.com hons का, sol का, और काफ़ी बच्चों के एग्ज़ाम कंडक्ट हो चुके हैं। तो उसमें से आपका सब्जेक्ट क्या-क्या होने वाला है सेकंड सेमेस्टर में, उसका डिटेल आ गया है, जिसपे हम थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं। मैंने टेलीग्राम पे डाल दिया है, आप Shiksha Dham टेलीग्राम सर्च करेंगे, वहां पे आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा। तो चलिए हम देखते हैं क्या आया है हमारा। तो हम बात करें अगर <clears throat> अगर हम बात करें तो देखिए इस न्यू मॉडल में, न्यू प्लान के अंदर उन्होंने क्या बदलाव किया है b.com hons में। सबसे पहली बात, b.com hons के बच्चे जिन्होंने पेपर नहीं दिया वो भी एग्जाम पे फोकस करें। उनका एक सब्जेक्ट है आपका कॉर्पोरेट अकाउंट। कॉर्पोरेट अकाउंट आपका जो है मेन सब्जेक्ट है आपका, ठीक है। तो अगेन वही है, क्रेडिट पॉइंट्स इतने हैं, लेक्चर ये वो और प्री अदर कोर्सेज से रिलेटेड फाइनेंशियल अकाउंटिंग जो भी बोला हुआ है। तो एक कॉर्पोरेट अकाउंट आपका सिलेबस ऐड हुआ है। अकाउंट सेक्शन की बात करूं तो पहले था फाइनेंशियल अकाउंट, अब आ गया कॉर्पोरेट अकाउंट, जो मैं बोलूंगा काफी इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा मैं इसे बोलूं टफ भी है। यानी आपने ट्वेल्थ क्लास में जो पढ़ा था ना एक बुक शेयर कैपिटल वाला, वो तो है ही है, उसके साथ साथ काफी सारे एडवांस पॉइंट भी सीखने को मिलेगा। ये था हमारा b.com hons के अंदर। सर और क्या सब्जेक्ट आया b.com hons के अंदर? सर b.com hons के अंदर चैप्टर इसके अंदर लिखे हुए हैं कि हमारा शेयर कैपिटल, डिबेंचर, डिबेंचर में भी बहुत सारी चीजें हैं, accounting standard, India AS, underwriter share, काफी सारे पॉइंट्स ऐड ऑन किए हुए हैं, जिसके ऊपर मैं एक सिलेबस बना के पूरा अच्छे से डिस्कशन करूंगा। अभी तो मैं सिर्फ सब्जेक्ट बता दूं। इसके बाद अगर देखा जाए सर, <coughs> सेकंड सब्जेक्ट मिलता है कंपनी एंड कंपनसेशन लॉ। तो कंपनी एंड कंपनसेशन लॉ भी बड़ा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। कंपनी एंड कंपनसेशन लॉ, इसके अंदर क्या क्या है, डायरेक्टर है, डिविडेंड, वाइंडिंग अप, सारी चीजें गिवन है, बुक्स वगैरह सारी चीजें मैं बताऊंगा, मैं सिर्फ सब्जेक्ट का नाम बता रहा हूं। और थर्ड आपका है ह्यूमन रिसोर्स, एचआरएम। ये तीनों आपके लिए कंपलसरी है, डिसिप्लिन सब्जेक्ट है ये आपके, जिसके अंदर आपको चॉइस नहीं मिलेगा, चाहे आप sol के हो चाहे आप रेगुलर के हो। और सर आगे आ जाता है आपका, इसके अंदर चॉइस मिलने वाला है, तो मैं कंपलसरी सब्जेक्ट बोलूं, एक कॉर्पोरेट अकाउंट हो गया b.com hons वालों के लिए, एक हो गया हमारा कौन सा sir company and compensation law, और एक हो गया सर हमारा कौन सा sir HRM, human resource and management. ये था b.com प्रोग्राम वालों के लिए। अब ऑनर्स पे आ जाते हैं सर, ऑनर्स पे आ जाइए सर, फटाफट से आ जाइए ऑनर्स पे। और बाकी जो एलिमेंट अदर एलिमेंट्री सब्जेक्ट है, जैसे इसमें फाइनेंशियल मैनेजमेंट भी ऐड हुआ है जो बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, उसके ऊपर जब क्लैरिटी आएगी तब हम बात करेंगे, कंप्यूटर वगैरह भी है। हम आ जाते हैं b.com प्रोग्राम, कोर सब्जेक्ट सिर्फ बता रहा हूं मैं इसके अंदर। आ जाइए सर, ये रहा, नहीं ये तो अभी बी ए सी चल रहा है, ये बी एफ आई ए है जो न्यू कोर्सेज अपडेट किए थे इन्होंने, ये भी वही है। चलिए बी कॉम प्रोग्राम कहाँ गया भाई साहब, अब आएगा शायद, नहीं एच आर एम है अभी भी। इसके बाद आ जाओ भाई बी कॉम प्रोग्राम, ये रहा B com programme. B com programme में भी कॉर्पोरेट अकाउंट है, जैसे कि आपका पिछली बार ऑनर्स था या प्रोग्राम था, दोनों में फाइनेंशियल अकाउंट था, ऐसे यहाँ पे भी कॉर्पोरेट अकाउंट है। तो बोल रहा हूं कि आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी इसके अंदर। आपके जितने भी सीनियर्स हैं सेमेस्टर चार में या सेमेस्टर छः में पूछिएगा, इसी के अंदर सबसे ज़्यादा बच्चे आ, जो रह जाते हैं, फेल हो जाते हैं, ई आर आ जाती है, वट एवर नेम कॉल। इसके बाद सर दूसरा कोर सब्जेक्ट क्या रहने वाला है, कंपनी एंड कंपनसेशन लॉ, जिसमें कोई चिंता ही नहीं करनी। सर तीसरा क्या रहने वाला है कोर सब्जेक्ट के अंदर, सर तीसरा जो रहने वाला है वो रहने वाला है एच आर एम। यानी सर कोर सब्जेक्ट चाहे प्रोग्राम का बच्चा हो चाहे ऑनर्स का बच्चा हो, दोनों के लिए सेम है। एग्जाम की डेट शीट भी आ चुकी है, एग्जाम जो है आपका वो जुलाई में है। मैं वो डेट शीट भी आपको दिखा देता हूं कि कब आई है डेट शीट, मेरे पास अवेलेबल है, वो भी मैं आपको भेज देता हूं इसमें, ठीक है ना, आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा, कैलेंडर ईयर के अकॉर्डिंग डेट शीट आपको मिल जाएगा। चलिए सर मैंने भेज दिया और मैं आपको दिखा देता हूँ। Shiksha Dham चैनल पे आप जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं इजीली दोनों चीज़ें। और चले जाओ भाई साहब, इतने कम केबी का फाइल इतना टाइम क्यों ले रहे हो, चला गया। चलिए तो सर डेट शीट की बात करें, ये रहा हमारा date sheet. Sir date sheet को ध्यान से देखिए आप, जो डेट शीट है वो सेमेस्टर वन के साथ ही आ गया था, ऑल्दो आप पहले सेमेस्टर का पहले, अरे क्या हो गया, ओहो, चलिए कोई बात नहीं, पहले सेमेस्टर का डेट शीट देखेंगे, थोड़ा ब्लर आ रहा होगा आपके सामने। तो बोला गया था कि सेकेंड नवंबर से हम ये करेंगे वो करेंगे, और पंद्रह मार्च से वेडनेसडे से हम क्या करेंगे, और एग्जामिनेशन बीइंग सत्ताईस फरवरी से बोला था एग्जाम लेंगे, और डेफिनेटली वहीं से स्टार्ट किया मार्च। उसके बाद सोलह मार्च तक इन्होंने बोला था ब्रेक होगा, फिर आपके बीस मार्च से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगे, थोड़ा डिले हो सकता है। और जो एग्जाम होगा वो सत्रह जुलाई से आपका एग्जाम है, सत्रह जुलाई से लेके अट्ठाईस जुलाई तक एग्जाम चलेगा। यानी आपके पास सिर्फ मार्च का महीना नहीं है, अप्रैल और मई और जून तीन ही महीने बचते हैं आपके पास, जिसके अंदर एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट हमें कवर करना है। तो जो बच्चे अभी एग्जाम दे रहे हैं वो सिर्फ एग्जाम दीजिए, जिन बच्चों के एग्जाम हो चुके हैं don't wait for result, don't wait for के कुछ हमें और नोटिफिकेशन आएगा कुछ और। जो बच्चे समझदार हैं वो अभी क्लास स्टार्ट कर देंगे।
हमने अपने बैचेस को लॉन्च कर दिया है। बैच जो है वो है हमारा कब से, वो है हमारा मंडे से स्टार्ट होने जा रहा है इसका बैच, क्योंकि मंडे सभी का एग्जाम भी खत्म हो जाएगा ऑल डे सैटरडे संडे करके, तो मंडे से बैच हम स्टार्ट करेंगे। और मैं जो इस बार पढ़ाने वाला हूं वो कॉर्पोरेट अकाउंट और कंपनी एंड कंपनसेशन लॉ पढ़ाऊंगा मैं आपको। तो मंडे से स्टार्ट करेंगे, तो रेडी रहिए मंडे के लिए। एनरोल जिसको भी करना है, जो भी डिटेल जानकारी होगा। सर फी प्राइस क्या रहेगा? फी एक नॉमिनल सा प्राइस रहेगा, जैसे पहले भी आपने दिया था। आपको सारी डिटेल जानकारी डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा। साथ में आपको जो भी जानकारी चाहिए कॉन्टैक्ट नंबर भी दे देंगे, कस्टमर केयर पे आप बात करके बेझिझक पूछ सकते हैं। मजे की बात, इसके अंदर आपको क्या-क्या फीचर्स मिलेंगे। एक तो जितने भी क्लासेस हैं सारी लाइव भी रहेंगी और प्री रिकॉर्डेड पहले से ही मैंने रिकॉर्ड करके डाल दिया है, जिसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। कोई बच्चा चाहता है कि बहुत जल्दी खत्म कर लेना है तो वो अभी से कर सकता है, मैंने पहले से ही रिकॉर्ड करके प्री रिकॉर्डेड डाल दिया है, प्लस अब लाइव क्लासेस भी रहेंगी, तो दोनों फैसिलिटी है। टेन ईयर मार्केट के अंदर अभी आएगा, क्या स्टडी मटेरियल लेना है, बुक अभी प्रिंट नहीं हुआ है, तो बाकी कैसे करना है नहीं करना है उस पर काम चल रहा है, मैं अपने नोट्स आपको प्रोवाइड करूंगा। तो बस आपको एक ये जानकारी देना था, होपफुली आपको समझ में आएगा। अपने दोस्तों को अवेयर करिए, वो गलती मत करिए जैसा अभी हुआ था कि जल्दी जल्दी हो रहा है, एंड टाइम पे आपने सोचा कर लेते हैं कैसे करते हैं। बस आपको यही जानकारी था। थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर।